आप देख रहे हैं MB Network मैं हूँ आपके साथ पंकच यादब राजिस्थान, विधानसभाचुनाप और बगाबर बहुत कुछ कह जाते हैं शब्द क्योंकि कॉंग्रेस ने अभी तक लिस्ट जारी नहीं की और उससे पहले ही बगाबर सी कॉंग्रेस की अंदर नजर आने लगी है तो राजिस्थान में होने वाले विधानसभाचुनाप के लिए कॉंग्रेस की चुनाप समीती ने लिस्ट तयार की लेकिन कई नामों को लेकर इस दुरान समस्या भी उठी और इसके बीच ही शांती धारिवाल के नाम पर खुद सोनिया गांदी और राहुल गांदी नाराज हो गए उन्होंने धारिवाल की उम्मीदवारी को खारिच कर दिया है पहले राहुल गांदी ने मुखे मंत्री की बात काटी फिर सोनिया गांदी भी जुरान नाराजगी जताती हुई नजर आई इसी पर आज खास चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट देखिए राजिसान में होने वाले विधान सबा चुनाप के लिए कॉंग्रेस की लेस्ट फाइनल नहीं हो सकी कॉंग्रेस की केंद्य चुनाप समीती की बैठक हुई थी इस बैठक में कई नामों पर आपत्ती जताई गई लेकिन एक नाम ऐसा था जिस पर खुद कॉंग्रेस संसदिय दल की अध्यक्ष सोनिया गांधी और पूर्व रास्टिय अध्यक्ष राहुल गांधी ने नाराजगी जाहिर की और ये नाम है राजिसान के यूडियेच मंत्री शांतिधारिवाल का सूत्रों की माने तो ये भी बताया जा रहा है कि जैसे ही शांतिधारिवाल का नाम सामने आया वैसे ही सोनिया गांधी और राहुल गांधी ने उनके नाम पर कड़ी प्रतिकिर्या जाहिर करते हुए उनकी उम्मेदवारी को सिरे से खारिज कर दिया अब आपको ये भी बताते हैं कि आखिरकार शांतिधारिवाल से सोनिया गांधी क्यों नाराज है दरहसल पिछले साल 25 सितंबर को शांतिधारिवाल ने पार्टी आलाकमान की आदेश के खिलाप हुई गहलो समर्थक कॉंग्रेस विधायकों का नेत्रत्व किया था उस वक्त सोनिया गांधी पार्टी की अंतरिम प्रमुक थी उन्होंने मलिक आरजुन खरगे और अजे माकन को परिवेक्षकों बना कर राजिस्थान में कॉंग्रेस विधायकों की बैठक के लिए भेजा था इस बैठक में एक लाइन का प्रस्ता पास होना था चर्चा थी कि अशोग घैलोत को हटा कर सचिन पाइलेट को सीम बनाया जा सकता है और इसी डर से घैलोत समर्थक विधायकों ने शांती धारिवाल के आवास पर अलग बैठक की गैलोत गुट के विधायकों ने धमकी देते हुए कहा था कि अगर अशोग गैलोत सीम नहीं तो ये सरकार भी नहीं इदर पार्टी काराले में भी विधायकों की बैठक के लिए खरगे और माकन इंतिजार कर रहे थे वहां बैठक में कुछ विधायक ही पहुचे जो पहुचे थे उन्हें पालेट गुट काप बताया गया शांती धारिवाल के आवास पर सामानतर बैठक से खरगे और माकन को भारी शर्मिंदगी उठानी पड़ी थी ये दोनों बिना बैठक के ही दिल्ली लोटाए और जो हुआ उसके बारे में सोन्या गांधी को रिपोर्ट दी बाद में पार्टी की ओड से तीनों कॉंग्रेस नेताओ धारिवाल महिश जोशी और राज्य परेटन विकास नगर के अध्यक्ष धर्मेंद राठोर के खिलाब कारण बताओ नोटिस भी जारी किया था तो जिस सरह से कॉंग्रेस एखेमे में नाराज़गी की खबरे आती रहती है बगाबत के सुरूठते रहते हैं ऐसे में लगता है कि अब कॉंग्रेस नित्रत्व एक्षन मोड में है और यही वज़ा है कि आगे कोई फिरिस्तणरिगे की बगाबत ना करे इसके लिए कॉंग्रेस ने तरत एक्शन ले रहा है विरो रिपोर्ट एमबी नेटवर्क तो जिस तरीके से राजिसान की अगर बात की जाए तो राजिसान को लेकर अभी भी कॉंग्रेस की तरफ से जो लिस्ट है वो सामने नहीं आई है तमाम तरीके के जो वगावत के सुरहें वो भी देखने को मिल रहे है खुद सोनिया गांदी और राहूल गांदी भी लिस्ट में कुछ ऐसे नाम है जिनको लेकर वो पूरी तरीके से नाराज की जाहिर करते भी नजर आए है और ऐसे तमाम बाते भी निकल कर सामने आ रहे हैं कि कुछ ऐसे जो उमीदवारों के नाम है जिनको लेकर जो सहमती है शायद वो नहीं बन पा रही है और यही करण है कि अब कॉंग्रेस की तरब से जो पहली लिस्ट है उसमें देड़ी हो रही है लेकिन अगर बात की जाये जिस सरीके से चुनाब से पहले की अगर बात की जाये तो उमीदवारों को लेकर तमाम तरीके की बातें सामने आए थी कॉंग्रेस ने खुद ने कहा था कॉंग्रेस की तरब से तमाम नेताओ के बिज जो बयान सामने आये थे कि वो पहले ही कम से कम जब चुनाब होगा उससे दो महीने पहले ही प्रितियासों की जो लिस्ट है वो सामने आ जाएगे लेकिन ऐसा लग रहा है कि जिस तरीके से पिनेता, आमितिवारी मेरे साथ में है, कॉंग्रेस प्रिवक्ता बूदेब शर्मा है और राजनेति विशलेशक राहुल तलान भी मेरे साथ में है आप तीनों महवानों का स्वागत है एम बी नेट्वर्क पर तो देखें जिस तरीके से राजसान की अगर बात की जाए तो राजसान में अभी तक जो लिस्ट है वो फाइनल नहीं हो पाई है और उसी को लेकर अभी भी अगर बात की जाए कॉंग्रेस की तो पूरे तरीके से जो माथा पच्ची है वो लगातार जारी है अगर बात कीजा जिस तरीके से बीजेपी में भी देखा था कि تمाम तरीके के जो बगावत के सुर्थे वो नज़रार आरे लेकिन आप जिस तरीके से कॉंगरेस में आरे हैं आप किस तरीके से देखते हैं इसको आपकुट एन गूटाव है उनमें ही अगर तकरार है उनमें ही अगर एक समन्वे नहीं है तो कॉंग्रेस की इस्टिती साफ है और उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस ने एक बहुत ही महतकून बात गैलोज जिन गई कि उन नेताओं को टुड़ेट नहीं दिया जाएगा जिनके उपर करप्शन के चार्जेज है तो राजस्थान की जन्ता आज ये जानना चाहती है कि अगर उन नेताओं के उपर करप्शन के चार्जेज हैं तो उन पर कारवाई क्या हुई उन पर अगर वो अभी तक पार्टी में कैसे बने हुए है और क्या जब तक उस करप्शन की मलाई कॉंगरेस खाती रही तक सब ठीक था और चुनाओं के बाद उनको ये कॉंग्रेस कार्प्शन के साथ है जो दारिवाल है उनको लेकर भी अब खास करके सोन्या गांधी नाराज है राहूल गांधी नाराज उनको ने कहा कि किसी एक व्यक्ति को लेकर किसी भी तरीके के जिसने बगावत के सुरू उठाएं उनको हम नहीं पृतियाशी बनाएंगे तो क्या लगता है कि क्या कॉंग्रेस के खिमे में जिस तरीके से बाते ऊठ रही है वो क्या मुश्किल खड़ी कर सकती है कांग्रेस के लिए राहूल जी मेरी आवाज मिल पा रही है आप में कहरा हूं है परकत ची हे की सिस्की बड़ी जाहए है और हमीरी कि जरूदत था यहा रीनि कि फोधश्सार ही है तक से पहले मादबो Bismillah मैं पूरी थी तुम मों से थी जरूरत की थी ज़े की तो जा ले जाहए है कि वाल दी में तो इस उडिति कहें करें तो सभाल नहीं हुए दिशू क्राओ सुशरे में उपना हुपटी कि अगंट हो आखें veramente हुए एक जसा रिए उल्हक गढ़िए ह lleva के विदाएक डर्स प्रिसाओ disso जब ऐसी बात है तो यह सब जखिए ऐसा है कि सब अपने अपने खेमे के लोगों को चिट जलाने के लिए अंदरुनी गुटवादी Congress में खूब चल रही है इस वक्त राजस्थान में तो सब अपने खेमे के लोगों को चिट जलाने की कोशिश कर रहे हैं जो को यह नया खेमा ल láne के लिए इस राजस्थान में, गहनों जी और सचन पायरेट जी का जो विवाद रहा है वो किसी से छुपा तो गवाए नहीं है, अगर जो कॉंग्रिस की सरकार चुनके आती है, तो कोई भी दोनों गुटों में से यह नहीं चाहता है कि उसके उसके नेता कम विधायक हों, तो जादा लोग उसके प्रफिकेट चुनके आएंगे, उसकी मुख्यमंत्रीपत पर उतन कॉंग्रेस के लिए, तो कॉंग्रेस यह भी नहीं है, ठीक है, राहूल तलाज जी वापस रोटूँगी, बुदेब शर्मा जी आवाज मिल पा रही है, बिल्कुल, बुदेब शर्मा जी आखिरकार लिस्ट कब तक आएगी, अब तो धारिवाल को लेकर भी नाराज की साम आएगी, सभी को इंतिजार है पहली लिस्ट का? बुदेब शर्मा जी ने जितना काम किया है, बाते जनता पार्टी के अंदर जितना कले है, वो किसी से चुपाए जिया, बिल्कुल, बुदेब शर्मा जी आप लोग अशोगहलोत के साथ में चुनाब लड़ रहे हैं, आपके नेतरत की अगर बात करें, वहाँ पर इन पार्ट खेमे में और सुने और अशो गहलोत खेमे में और उसी की वज़ये से उस खेमे में जिस तरीके से बगाबत हुई थी, उसी की वज़या से तो धारिवाल का नाम पर लग जारी दावेदारी ठोक रहे हैं, अभी तक लिस्ट के लिए नहीं हो पा रही है, और अभी तो टिकेट का भी आवंटन नहीं हुआ उससे पहले इतनी बड़ी पगाबस चुड़ू हो रही है कॉंग्रेस के अंदर पंकर जी अब आपकी बात पूरी हो गई है तो मैं जवाब दे लूँ बिल्कुल जवाब आप दीजिए अच्छी बात है कि मैं जनता की आवाज लेके बैठी ओ लेकिन इसी तरह के सवाल आप बीजेपी के प्रवक्ताओं से भी कीजिए उनकों जैसे आप उनके बीट में नहीं बोलते हो तो मुझे भी पूरी बात रखने का मौका दीजिए आपने कहा कि कॉंग्रेस में बगावत के सुच कुर रहे हैं कोई भी पार्टी हो बात चलते हैं लेकिन आज हमारे नेतर चाहे वो पाइलेट साब हो गहलोती हो एक साथ चुनाब लड़ रहा है पाइलेट साब ने कल भी का ये लोग कुछ भी बोलते रहे हैं आज भारती जन पार्टी नहीं तो कौण? इंके पास एक कहरा तक नहीं है भारती जन्ता पार्टी के पार जबाबें रहे हैं। अगर सत्ता में होते विरोध होता तो अच्छा लगता है कि क्योंक एक एंटी इंकम्मेंसी बनती है तो आप इस चीद से समझ सकते हैं कि वारतिय जन्ता पार्टी की राजिस्तान में क्या आता है इनके पास कोई चेहरा है नहीं है यह सोच पा रहे हैं किसको टिकट दिये जाएं और स्टेट में चाहिए वो मद्य प्रदेश हो तेलंगा नहीं हो इनकी आपने देगा भारतिय जन्ता पार्टी ने मुझे लगता है कि एक महीने से अधिक हो गए जब इनकी लिस्ते निकलना कोई चेहरा सामने नहीं आ रहा है पांच यहीं कहना है कि महुदी नहीं तो कौन जिस तरीके से आप लोग भी आष उठाते हैं आखिरकार पांच राजियों में जो चुनाब हो रहे हैं वहाँ पर सीएम का चेहरा अभी तक कोई भी सामने नहीं आया है दुशी तर पर बसम पंदरा राजे की बात करें तो वह भी नाराजगी और इतना है कि आपने जो लिस्ट जारी की है पहले उसमें भी कई ऐसे पंदरा नाम है जो की निर्दलिय तोर पर भी अब जाने की कोशिश कर रहे हैं तो यह बीजेपी में किस तरीके से बगावत के सुर्ण सुरू हो रहे किस स्थिति में है जो राहूल गांदी कहते जो सोनिया गांदी कहते किया उनकी बात को वह काट सकते हैं आज कह लो जी इस तितिती में नहीं है कि वह अपने चाहिए लोगों को अपने कैंड़ेट को खड़ा कर सके और अगर उन पर मोहर नहीं लगती है तो किस तरीके से उ नहीं किया गए बहुत सारे नहराजगी महापर देकी जारी है बीजेपी में बीजेपी पंकर जी बीजेपी की कारे फ्रणाली अलग है हम अवरे एक डिसिप्लींड पार्टी है लेकिन कोई तो चहरा लाई है ना अमित जी कोई तो चहरा लाई है ना जिसके चहरे पर आप जनता को ये बोल सके कि हाँ इसके चहरे पर हम चुनाब लड़ रहे है गुम नाम बाली जिन्देगी नहीं चल रही है अमित जी कोई जी कोई जनता पसंद करती है उनको चुनती है और हम उनी के चहरे पर जारे है और कमल का हमारा निशान है राजस्थान का विकास हमारी रडनीती के केंडर में प्रधान मंत्री मोदी जी जी चहरा राज हमारा चल राजस्थान में चमकने जा रहा है और कमल का दिशान वहाँ पर खिलने जारहも हमारी रदनीती है उर इंके पास जो ये करutश गेहली we इनको बताना चाहिए कि जो गैलोथ वहाँ पर अपने मंद्रियों पर टिक को टिक topics लें उनकी सिती क्या होगी कि अधिकी अगर आप अगर बात करें शांती दरीवाल जी की सब्सक्राइब दीजिए गुदेफ शर्माजी आवाज मिल पा रही है पिलिकुल मेरे को आवाज आ रही है आज मैं चाहूंगे आज आप खुलकर बोलिए आज आप बिल्कुल खुलकर बोलिए क्योंकि जिस तरीके से आप करना तो मेरी ड्यूटी है चाहें वो किसी भी पार्टी से हो कि मैं क्रोश कोशन करने के लिए यहां बैठी हो पंकर जी अभी टिवारी जी ने सुलिकार किया कि इनके पास कोई चेहरा नहीं है मत्य प्रदेश में यह सिवरा सिंग जी के चेहरे को भी सामने नहीं कर पा रहे हैं अब इनको यह बताईए कि मोधी जी देश के प्रदान मंत्री हैं या राज्यों के मुक्रमंत्री कॉंग्रेस पार्टी की लिस्ट का सवा तो मैं आपको पंकर जी इसपस्ट कर देना चाहता हूं कि हमारे नेसा राहूल गांदी जी जो हमेसा युवाहों के लिए भोश्टे हो ने लेकर कि यह कहा था कि इस पर वापस वही पुराने नाम लेकर किया है और आपने नए नाम को क्वा निलेकर किया है हमने मढई प्रदेश में 9 संग्रेस के लड़कों को तिकट दिया है चाहिए वह प्रदेश्ट इंत्य जत्रेश हो र श्रात इस फोई लेकिन यहां तो भार्टे जंता पार्टी तो यही टेक करनी पा रही है कि इनका मुख्यमंत्री तो छोड़िये टिकट किसको दें चीक है भुदेब शर्मा जी वापस लोटूंगी राहूल जी अब जिस तरीके से बीजेपी की तरफ से तो कोई चेहरा सामने आनी रहा है कि जिस तरीके से कॉंग्रेस लगातार आरोप लगा रही है कि इनके पास में कोई चेहरा नहीं है लेकिन अगर अब जिस तरीके से टिकट को लेकर यह पृतियाशों की जो घोशना हो रही है उस दोरान बीजेपी में भी हम देख रहे हैं कि कुछ ऐसे हैं जो निर्दलिये त कि इस तरीके से आप देख रहे हैं? इस तरीके से लेकिन देख कि कहले में कुछ बुएम दीख रहे बीजेपी का ये भी देखने वाली बात होगी देखिए अच्यानक से क्योंस हो गया है राजिस्टान में अमजब प्रुदिश में चक्तिजगर में किसी के पेस पे नहीं जा रहे हैं तो लोगों को भी चीज समझ में आगी कि मोधी अकर जो मोधी पी कुरालिका का मुख्य मं लड़ाई एक विजेपी बहुत जवर्दत पौमद से जीकती है लेकिन जनता को ये समझ में आज सुपी चीज है कि मोधी जी को सेंटर में रहना है ये राजिस्तान में तो कोई जिसको चाहें तो बिठाएंगे तो मोधी जी के पेस पे चुनाव लड़ना जनता को इतना बताए इसको चाहरा बताएं जत्या जो दिया कुमारी होंगी राज्यवरत in Onor चैहरा होंगे जय कहाँ उपनातनान नहीं को जनता होगा वैसेी मज्ज़ प्रदेश मे आफ्ने छान्र लीजर टार दिया कया ल कंतर को बताया working पर याना होगा, तो ये साही चीट के चलन रही है जवक राजिवीटी में, साथ कर्वीजेपी की राजिवीटी में ज़ेखिए भागवाए. पूदेव शर्माज जी फाइनल कमेंट आपस चाहूंगे. पूदेव शर्माज जी फाइनल कमेंट आपस चाहूंगे. पंकर जी राजिवीटी ने बिल्कुल ठीक कहा, कि अगर जिनके पास कहरा नहीं है, आज 21 सदी का भारत है, यहाँ के लोग अब समझदान है, इनको जितना परगलाने का काम मोदी जी ने अपने नम पर किया हो, या देश की जस्ता को जूटे बादे करके किया है, वो जनता अब समझ चुकी है. आज मत्यप्रदेश में यह बोलते थे गए, इन्दू, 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 उस नारे को भी यह जनता समझ चुकी है, किस तरह से यह केवल हिंदूों के बगवान के नाम के बोट मानते हैं, अपने काम पर बोट नहीं मानते हैं, इन्दू, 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 पर दिए पर आप नहीं किया हुआ है पांचो राजियों में प्याम पर आप चुनाब लड़ रहे हैं जी मैंने पहले ही अपने वक्ताप में कहा था कि हमारे पास तो देश का सबसे लोग प्रिया और सबसे चर्चित चेहरा मुख्य मंत्री तो नहीं बनेगे ना कोई तो चेहरा लेके आईए सामने जी बिल्कुल वो इलेक्शन के बाद होता है हो जाएगा जिसको भी बिद्वायक मिलकर चुनाब करेंगे लेकिन मैं आपको ये बता दूँ और भुदेव सर्मा जी को ये मैं बताना चाहता हूं कि इस बार राजस्थान में 50 सीडे भी नहीं मिलने वाली है आप ये गिन के रख लीजिए 50 भी नहीं मिलने वाली है क्यूं मैं बताता हूं करप्शन के मुद्धे पर कॉंग्रेस नंबर वन है बेरोजकारी के मुद्धे पर कॉंग्रेस नंबर वन है महंगाई के मुद्धे पर कॉंग्रेस नंबर वन है दूस्ती करण की राजनीती पे किस तरीक का करहिया कर नहीं है लाल की गले रेत दिया जाता है वहाँ पर और कॉंग्रेस की सरकार चुप रहती है कुछ भी नहीं कहती है और एक कभी कुछ दिन के पहले बाइक एक्सिडेंट हुआ था तो उस बालक को पचास लाग का तुरंट दिया गया मुअपजया और कनेया लाल को मुअपजया अभी तक नहीं दिया गया इस तरीके से राजिस्तान की अगर बात की जाए तो राजिस्तान में अभी भी कॉंग्रेस की जो लिस्ट है वो फाइनल नहीं हो पाई है पहली लिस्ट तक नहीं आ पाई है जबकि दो महीने पहले ही बोल दिया गया था कि दो महीने पहले ही चुनाप से लिस्ट जारी कर दी जाएगे लेकिन कहीं ना कहीं अभी जीसी तरीके से उम्मिदवारों को लेकर जो पैचे वो फसा हुआ है चाहे वार्शो गैलोत का मान लीजिए या फिर सचिन पाइलेट का क्योंकि इन दोनों केमे के बीच में हमेशा से ही तनाब जो है वो देखने को मिला एक दूसरे के लिए लेकिन अब देखने वाली बात ही होगी कि आखिरकार कॉंग्रेस की जो पहली लिस्ट आती है इस दोरान कितने बगाबती सुरूटते हैं और कितने संतुस्ट बैते हैं इसी को लेकर अब जिस तरीके से तमाम तरीकी की बाते निकल कर आ रही है कि आप इन पर अंकुष लगता है ये फ्लाल अब देखने वाली बात होगी मेरे साथ फ्लाल इतना ही आप देखते रही है एम बी नेटवर्क नमस्कार